नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the under mentioned structure is not associated with locomotion in protozoa. Protozoa में कौन सा एसोसिएटेड नहीं है जो कि लोकोमोशन में हेल्प करता हो प्रोटोजोआ में, ये आपको बताना है। तो एक्सोनीम्स, अगर आपने एक्सोनीम सुना हो तो जो सीलिया और फ्लैजेला होते हैं जिनमें माइक्रोट्यूब्यूल्स पाए जाते हैं या जो सेंट्रोसोम होते हैं, वहाँ पर आपको एक्सोनीम्स देखने को मिलेंगे जो कि लोकोमोटरी ऑर्गन है, सीलिया फ्लैजेला लोकोमोटरी ऑर्गन है। इसके बाद अगर हम बात करें पैरापोडिया, पैरापोडिया की अगर हम बात करें तो जो आपका एनिलिडा संघ जिसमें आपका केंचुआ आता है, तो केंचुआ में कुछ पैरापोडिया, ये इस तरीके से उसमें पैरापोडिया लोकोमोटरी ऑर्गन पाए जाते हैं, तो उनमें यही पैरापोडिया लोकोमोशन में हेल्प करता है। लेकिन वो सिर्फ किस में देखने को मिलेगा, वो आपको देखने को मिलेगा एनेलिडा, एनेलिडा संघ में, ठीक है। जबकि पूछा किसका है, प्रोटोजोआ का, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा है। तो पैरापोडिया तो किस में होता है, एनेलिडा, केंचुआ, अर्थवॉर्म में होता है, ठीक है। स्यूडोपोडिया आपको अमीबा में देखने को मिलेगा, ये भी ठीक है। मायोनीम्स ये भी आपका अमीबा में देखने को मिलता है, तो बी इज करेक्ट ऑप्शन. चलिए नेक्स्ट है ट्राइकोनिम्फा लिव्स एज सिम्बायोंट, सहजीविता इन एलिमेंट्री कैनाल, किसके एलिमेंट्री कैनाल में, आहार नाल में पाया जाता है। तो जो टर्माइट्स होते हैं, जो टर्माइट्स होते हैं उनके एलिमेंट्री कैनाल में पाया जाता है कौन, ट्राइकोनिम्फा, जो कि एक, ये ट्राइकोनिम्फा क्या है, एक तरह का मैस्टिगोफोरा क्लास से बिलोंग करता है, प्रोटोजोआ से ही आता है ये। और ये क्या करता है, इसके गट में क्या पाया जाता है, सेलुलेज एंजाइम पाया जाता है जो कि सेलुलोज को पचाने का काम करता है, ठीक है। चलिए, जबकि जो ह्यूमन होता है उसके पास ऐसी कैपेसिटी नहीं है जो सेलुलोज को डाइजेस्ट कर पाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है सेरेटियम इज आ, जो सेरेटियम है एक तरह का क्या है आपका डाइनोफ्लैजिलेट है, ठीक। In which of the following binary fission is not seen, इनमें से कौन सा है जिसमें बाइनरी फिजन नहीं पाया जाता है? तो all protozoan, all protozoan have binary fission division, ठीक है, लेकिन सिर्फ एक को छोड़ के जिसका नाम है मोनोसिस्टिस, मोनोसिस्टिस अकेले को छोड़ दीजिए, सारे प्रोटोजोअन में बाइनरी फिजन देखने को मिलेगा, लेकिन किसको छोड़ के, सिर्फ मोनोसिस्टिस को छोड़ के, छोड़ के, यही तो उसने पूछा है, नॉट सीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is a sexual mode of reproduction in protozoa, इनमें से कौन सा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है इन द प्रोटोजोआ। तो यहाँ पर अगर आप जैसे ही देखेंगे एन आइसोगैमी या फिर एन आइसोगैमस टाइप का, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको बताया था जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको मॉस्क्यूटो मॉस्क्यूटो की गट में देखने को मिलेगा। और जो मॉस्क्यूटो है वहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब होता है तो वहाँ पर आप देखेंगे एक होता है मैक्रो और एक होता है माइक्रो, यानी कि जो गैमेटोफाइट होते हैं या जो गैमीट्स होते हैं, एक, एक का जो फिजिक, जो उनकी साइज है या जो उनका शेप है वो छोटा होता है, एक का साइज कैसा होता है, बड़ा होता है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, एन आइसोगैमस या फिर एन आइसोगैमी कहा जाता है। ठीक है, जिनके गैमीट डिफरेंट डिफरेंट मॉर्फोलॉजी के हों, बनावट के हों, साइज के हों। चलिए नेक्स्ट है the chief advantage of encystment of in amoeba. Amoeba इस तरीके से इंसिस्ट बना लेती है और इसी के अंदर स्पोरोजोइट या हम कहें जो, अ, स्पोरोजोइट्स होते हैं वो अंदर लगे रहते हैं और अंदर बने रहते हैं। इसका फ़ायदा क्या है? तो इसका एक फ़ायदा होता है the ability to survive during the adverse physical condition. कितनी भी एडवर्स कंडीशन आ जाए ये उसमें क्या कर लेते हैं, सर्वाइव कर लेते हैं। इनको ये जो इंसिस्ट है, ये जो सिस्ट की जो वॉल होती है वो क्या करती है, हेल्प करती है बाहर के एनवायरनमेंट से रक्षा करने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है द चीफ, ये फिर से रिपीट हो गया, which one of the following is not involve in the nutrition of amoeba. Amoeba के न्यूट्रिशन में इन्वॉल्व नहीं है, ये आपको बताना है। ठीक है, पोषण में तो एक्सोसाइटोसिस ये तो होगा ही, जो अमीबा है, अमीबा में क्या होता है, एक्सोसाइटोसिस होगा, कोई भी जो, अ, वेस्ट प्रोडक्ट है वो एक्सोसाइटोसिस के थ्रू क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। नेक्स्ट और देखिए दिया हुआ है फैगोसाइटोसिस, कोई भी चीज़ अंदर लेना हो तो ये क्या करेगा, फैगोसाइटोसिस करेगा, तो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन पूछ क्या रहा है, नॉट इन्वॉल्व, कौन सा इन्वॉल्व नहीं है। और इसके बाद है फिर इंट्रासेलुलर डाइजेशन, जैसे ही ये इसको फैगोसाइट करेगा अंदर इसका डाइजेशन होगा, तो ये भी होगा इंट्रासेलुलर डाइजेशन। लेकिन जो तीसरा ऑप्शन है सेप्रोट्रॉफी, सेप्रोट्रॉफी नहीं पाया जाता। क्यों? से, ये सेप्रोट्रॉफिक नहीं होते। सेप्रोट्रॉफिक का मतलब होता है ऐसे एनिमल जो कि dead and decaying, dead and decaying matter पर अपना पोषण या अपना जो पोषण है वो किससे ले रहे हों, डेड और डिकेइंग मैटर से ले रहे हों, तो ये प्रोटोजोन में नहीं पाया जाता। ठीक है, चलिए the cyst wall of euglena is made up of, जो यूग्लिना की जो सिस्ट है वो किसकी बनी होती है, तो ये आपकी किसकी बनी होती है, कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है Triatoma infect and the intermediate host in life cycle of, किसके लाइफ साइकिल में इंटरमीडिएट होस्ट की तरह देखने को मिलता है, ट्रायाटोमा। तो ट्रायाटोमा मैं आपको बता दूं ये क्या होता है, ट्रिपेनोसोमा क्रूजी, जो कि एक डिजीज़ कॉज करता है जिसका नाम है चगाज डिजीज़। ठीक है, ये क्या है, चगाज डिजीज़। और ये इसका जो करियर होता है उसको भी आपको बता दूं, kissing bug, bug, kissing, kissing bug के नाम से जाना जाता है, जो कि चगाज डिजीज़ को कॉज करने का काम करता है। इसको कौन कर, कौन करता है, ट्रायाटोमा। ठीक है, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following transmits visceral leishmaniasis. Leishmaniasis अभी बताया था, लिस्मानिया डोनोवानी, ठीक है। तो ये किसके द्वारा होता है? तो अभी इसी के जस्ट पहले मैंने आपको बताया था कि ये एक तरह का क्या है, इसको हम कहते हैं फ्लैबेटोमस। क्या कहते हैं? फ्लैबेटोमस कहते हैं, ठीक है, जो कि क्या है, एक तरह की सैंड, सैंड फ्लाई, क्या है, सैंड फ्लाई। इसका साइंटिफिक नेम है आपका फ्लैबेटोमस। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D is correct option. Next question है, man in a life cycle, in the life cycle of plasmodium. Plasmodium की लाइफ साइकिल में जो आदमी के भीतर चल रही है वो कैसी होती है? तो ये जो मैन है वो क्या है आपका प्राइमरी होस्ट है। सबसे पहले जैसे ही मच्छर इसको ह्यूमन को काटेगा वहाँ से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन उसमें स्टार्ट हो जाएगा। तो प्राइमरी होस्ट कौन होता है उसका? ह्यूमन होता है, ठीक है, यही पूछा है मैन। चलिए नेक्स्ट है, Plasmodium falciparum cause, Plasmodium falciparum causes which type of malaria. ये सबसे खतरनाक टाइप का मलेरिया है, याद रखिएगा। वाइवेक्स तो कॉमन है, लेकिन मलेरिया फॉल्सीफेरम जो प्लाज्मोडियम फाल्सीफेरम है ये बहुत ही घातक है, जिसको हम दिमागी बुखार के नाम से भी जानते हैं, ब्रेन फीवर के नाम से भी जानते हैं इसको, इसके कई सारे नाम हैं, ठीक है। और इसी को हम क्या कहते हैं, सबसे खतरनाक और जो घातक वाला जो मलेरिया है वो कौन सा होता है, इसी के द्वारा कॉज होता है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, परनीसियस टाइप का मलेरिया भी कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ही कैसा होता है, घातक होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Schüffner dots produce by plasmodium. ये जो शुपनर डॉट्स हैं ये प्रोड्यूस होती हैं प्लाज्मोडियम में किसके द्वारा? तो ये एंटीजन की वजह से। जैसे ही इनको कलर करोगे तो ये कलर्ड जो आरबीसी है उनमें आपको एक तो हीमोजोइन डॉट्स दिखाई देते हैं और एक इसमें पाया जाता है आपका ये एंटीजन्स पाए जाते हैं, शुपनर डॉट्स पाए जाते हैं, ठीक है। और अगर हम मरमर एक डॉट्स के नाम से भी पाया जाता है वो किसमें देखने ये मिलेगा, सुपनर डॉट किसमें देखने को मिलेगा, ये वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स में देखने को मिलेगा। जबकि मलेरिया फाल्सीफेरम यानी कि प्लाज्मोडियम फाल्सीफेरम में अगर आप देखेंगे तो मरमर मरर डॉट्स देखने को मिलेंगे, ये ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। According to locomotory organ, locomotory organ के अनुसार विच इज रॉन्ग, इनमें से कौन सा गलत है? हाइड्रा जो कि सीलेंट्रेटा में आता है, इसमें इसके पास टेंटिकल्स पाए जाते हैं, सही बात है, इसी से कम ये क्या करता है, लोकोमोशन करता है। दूसरा है पैरामीशियम में क्या पाए जाते हैं, सीलिया, ये भी सही है, पैरामीशियम में सीलिया पाया जाता है, उससे लोकोमोशन करते हैं। नेरिस, नेरिस याद है अभी आपको बताया था एनिलिडा में नेरिस होता है, उसमें क्या पाया जाता है, पैरापोडिया, तो उससे भी ये क्या करते हैं, लोकोमोशन करते हैं, ये भी सही है। प्लाज्मोडियम, इसके पास फ्लैजेला पाई जाती है, यही रॉन्ग है, आपको बताया था। स्पोरोजोआ, एक एक क्लास है प्रोटोजोआ की जिसमें आपका प्लाज्मोडियम आता है और इसके पास कोई भी लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता है या फिर ये नॉन मोटाइल होते हैं। और यही पूछा था कौन सा रॉन्ग है, तो इसके पास फ्लैजिला नहीं होता, जबकि मैस्टिगोफोरा या फाइटोमैस्टिगोफोरा वाली जो क्लास होती है उसमें फ्लैजिला प्रेजेंट होती है। ठीक है, चलिए इसके बाद है during malarial infection. Malarial infection के दौरान the first cells infect are, जो पहली सेल इन्फेक्ट होती है वो कौन सी होती है? तो आपको बताया था जब जैसे ही मच्छर ह्यूमन यानी इंसान को काटता है या फिर इंजेक्ट करता है अपने सलाइवा के थ्रू स्पोरोजोइट को, तो वो सीधा ब्लड के थ्रू जाके कहाँ चले जाते हैं? आपके लीवर सेल में, और लीवर सेल में वो वहाँ पर मीरोजोइट डिवाइड करते हैं, इन्फेक्ट करना वहीं से स्टार्ट कर देते हैं। तो हेपेटोसाइट कहलाती हैं आपकी लीवर की सेल्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है Ronald Ross who worked on malaria. जो रोनाल्ड रॉस थे इन्होंने सबसे पहले कंफर्म किया था कि मलेरिया का संबंध किससे है, मॉस्क्यूटो से है, और ये जो प्लाज्मोडियम है उससे कॉज हो रहा है। तो ये कहाँ के थे ये आपको बताना है, कहाँ काम किया था। ये तो विदेश के थे, तो यहाँ देखो चेन्नई, लखनऊ, हैदराबाद ये सब इंडिया के हैं, लेकिन लंदन क्या है अलग है क्योंकि ये फॉरेन के थे। तो ये कहाँ काम किया था इन्होंने, लंदन में काम किया था। चलिए मलेरियल पैरासाइट विद 48 आवर, 48 घंटा की साइकिल होती है किसकी, ये आपको बताना है। तो देखो आप लोग याद रखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। आप कितने भी प्लाज्मोडियम देख लीजिए, कितने भी प्रोटो जो स्पोरोजोआ वाले क्लास के कैंडिडेट होंगे, मेंबर होंगे, जिनमें से plasmodium malariae, plasmodium ovale, plasmodium vivax, इन सब में जो लाइफ साइकिल होगी इनकी वो कितने की चलती है, 48 आवर की चलती है। जबकि मलेरिया फॉल्सीफेरम जो होता है इसकी जो साइकिल होती है वो कितने गलती कितने घंटे चलती है, 72 आवर की चलती है। ये बात ध्यान रखिएगा, ये फॉल्सीफेरम में चलती है, तो यहाँ पर आपका ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जितने भी होंगे plasmodium malariae, plasmodium ovale, plasmodium vivax, सब में 48 घंटे की चलेगी, लेकिन सिर्फ एक है जो कि मलेरिया फॉल्सीफेरम है, उसमें कितने घंटे की चलती है, 72 घंटे की। तो यहाँ देखिए, यहाँ दिया हुआ तो नहीं आएगा, यहाँ भी दिया हुआ है देखो फॉल्सीफेरम, यहाँ भी दिया हुआ, तो ये इसका ए इज करेक्ट ऑप्शन. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a fresh water protozoan possessing a contractile vacuole is placed in glass containing marine water, the vacuole will. तो ये कह रहे हैं कि जब फ्रेश वाटर वाले यानी कि मीठे पानी वाले प्रोटोजोआ को उठा के कहाँ डाल दिया जाए, उसकी जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है उसको कहाँ डाल दिया जाए, आपका एक ऐसे ग्लास में डाल दिया जाए जहाँ पर क्या है, जहाँ पर आपका मेराइन वाटर है, यानी कि किसी फ्रेश वाटर वाले प्रोटोजोन को उठा के आप किसी सॉल्ट वाले पानी में या फिर मेराइन वाले खारे वाले पानी में डाल देंगे तो उसकी जो वैक्यूल होगी, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होगी, उस पर क्या असर पड़ेगा। तो अगर आपने मेरा प्रीवियस लेक्चर देखा हो जिसमें मैंने आपको हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक और आइसोटोनिक के बारे में बताया था, तो उसी टॉपिक में अगर आप जब देखेंगे हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में क्या हुआ था, जो यहाँ पर वाटर था उसमें सॉल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा था, वाटर का कंसंट्रेशन कम था, है ना। और जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होगी उसमें वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, तो यहाँ से क्या होगा, बाहर की तरफ जो वाटर होगा वो कहाँ जाएगा, बाहर की तरफ निकल जाएगा। तो ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होगी वो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी या पिचक जाएगी या श्रिंक कर जाएगी, क्योंकि वो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, वहाँ से गायब हो जाएगी। ठीक है, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगी। ठीक है, चलिए इसके बाद बात करते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल इज एब्सेंट। ये तो अभी पहले भी किया था, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो है वो एब्सेंट होती है। अच्छा अच्छा क्वेश्चन थोड़ा दूसरा है, स्पोरोजोआ, हाँ पाई जाती है, ये स्पोरोजोआ क्लास है किसकी, प्रोटोजोआ की, जिसमें आपका प्लाज्मोडियम आता है। जू फ्लैजिलेट, इसमें आपका देखो कौन कौन आता है, इसमें आपका ट्रेपेनोसोमा आता है, यूग्लिना आता है, सार्कोडिना, इसमें आपके जो भी अमीबा है, पैरा अमीबा है और एंटअमीबा है, ये आ जाते हैं। स्लाइम मोल्ड ये अलग ही क्लास है, स्लाइम मोल्ड कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको फंजाई वाले क्लास में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल इज एब्सेंट, ये फिर से रिपीट हो गया। ऑल प्रोटोजोअन हैव, जितने भी प्रोटोजोआ हैं उनके पास पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं ये आपको बताते हैं। तो यहाँ देखो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल नहीं, एंट अमीबा को छोड़ के सारे प्रोटोजोन में मिलेगा, तो ये तो होगा नहीं सब में, तो ये नहीं होगा। सीडोपोडिया, कुछ ऐसे भी हैं जिनमें सीडोपोडिया वाले लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं है, कुछ ऐसे हैं जिनके पास फ्लैजिला है, कुछ ऐसे हैं जिनके पास सीलिया है, तो ये भी नहीं होगा, सबके पास सीडोपोडिया थोड़ी ना है। उसके बाद होलोजोइक न्यूट्रिशन, होलोजोइक न्यूट्रिशन और यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन, अच्छा ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जितने भी प्रोटोजोआ हैं वो कैसे हैं, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक कहलाते हैं, तो यही हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए common feature of euglena, amoeba, trypanosoma and entamoeba, इन सब के कॉमन फीचर बताना है। तो ये आप इन सारे के सारे में देख लीजिए, सब में आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको बाइनरी फिजन सब में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, जबकि कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल सब में नहीं पाया जाता, मल्टीपल फिजन भी सब में नहीं होता, होलोजोइक न्यूट्रिशन भी सब में नहीं देखने को मिलेगा। होलोजोइक का मतलब होता है कि इंजेशन करना, फिर उसका डाइजेशन करना, फिर उसका एब्जॉर्प्शन करना और एसिमिलेशन करना, ये आपका होलोजोइक न्यूट्रिशन कहलाता है। ठीक है, which is false for nutrition in amoeba.
यहाँ बताना है कि कौन सा फॉल्स फॉर न्यूट्रिशन, गलत है न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग अमीबा में। चलिए ये देख लेते हैं। होलोजोइक न्यूट्रिशन पाया जाता है, स्यूडोपोडिया फीडर पाया जाता है, और ऑमनिवोरस सर्वाहारी, तो ये भी है, ठीक है। और फोटो ऑटोट्रॉप्स ये थोड़ा सा क्या है, गलत है, क्योंकि यही उसने पूछा है, फॉल्स बताना है। तो फोटो यानी कि लाइट, ऑटोट्रॉप्स का मतलब होता है जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हो। तो लाइट के प्रेजेंस में, फोटो यानी लाइट के प्रेजेंस में अपना भोजन स्वयं बनाए, तो ये ऐसा नहीं कर सकते। कौन नहीं कर सकता? अमीबा नहीं कर सकता। यही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, which is not related with sexual reproduction, जो कि किससे रिलेटेड नहीं है, नहीं बताना है, ये ध्यान रखिएगा। Sexual reproduction in protozoa, protozoa में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के रिगार्डिंग। देखो यहाँ पर ये दिया हुआ साइजोगोनी। साइजोगोनी अगर आपको पता हो तो जो ह्यूमन के अंदर जो साइकिल चलती है वो होती है ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। कौन सी होती है? ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको मॉस्किटो के अंदर मिलेगी। तो साइजोगोनी या साइजोंट कंडीशन, इसको क्या कहते हैं? साइजोंट कंडीशन आपको देखने को मिलेगी ह्यूमन में, आरबीसी में देखने को मिलेगी, आपके लीवर सेल में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये कैसी होती है? ये होती है ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जबकि नॉट पूछा है तो यहाँ पर यही करेक्ट हो जाएगा। जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में साइटोगैमी देखने को मिलेगा, कॉन्जुगेशन यूग्ली पैरामीशियम में देखने को मिलता है, ऑटोगेमी भी देखने को मिलता है। तो D is correct option. Which of the following is not locomotory organ of protozoa? Protozoa में कौन सा लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं है? तो यहाँ पर देखो पैरापोडिया, पैरापोडिया एक तरह का, ये जो पैरापोडिया जो है तो लोकोमोटरी ऑर्गन, लेकिन ये प्रोटोजोआ में नहीं पाया जाता, ये पाया जाता है आपका एनिलिडा में। एनिलिडा में कौन आता है? आपका केंचुआ या अर्थवर्म, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है passive food ingestion in amoeba is known as import, ठीक है। ये क्या करेगा, जैसे कि अमीबा है यहाँ पर पैसिव या ये फूड पार्टिकल जैसे ही अंदर एंट्री मारेगा, इसको इंपोर्ट कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये ये भी आप समझ लीजिए, सरकमवेलेशन। सरकमवेलेशन का मतलब क्या होता है, जब अमीबा किसी फास्ट मूवमेंट वाले बैक्टीरिया या वायरस किसी फूड पार्टिकल को जो मूव कर रहे हों तो उसको अगर इंजेक्ट करेगा तो उसको कहते हैं सरकमवेलेशन। और सन सरकमफ्लुएंस किसे कहते हैं, जब बैक्टीरिया जो अमीबा है वो किसी ऐसे फूड पार्टिकल हो जो जिसमें लेस मूवमेंट हो, ठीक है, उसको कहते हैं सरकमफ्लुएंस कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sporogony, sporogony of malarial parasite occur in, sporogony कहाँ पाई जाती है, मलेरिया पैरासाइट में कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है आपके स्टमक वॉल ऑफ मॉस्किटो, जो उसकी गट की जो वॉल होती है वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा स्पोरोगोनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in plasmodium ookinetes is formed by, ookinetes किससे फॉर्म्ड होते हैं? तो ये होते हैं आपके जाइगोट से, और ये कहाँ होंगे? आपके फिर से वही स्टमक के गट में, सॉरी जो आपका मॉस्किटो है उसके गट में मिलेंगे या फिर स्टमक की वॉल में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है स्लीपर एनिमेलक्यूल, स्लीपर यानी कि चप्पल की तरह दिए तो सबको पता है ये कौन होता है, पैरामीशियम। ठीक है, चलिए which of the following unicellular, इनमें से कौन सा unicellular organism has a macronucleus for trophic function and one or more micronucleus, यानी कि ऐसा कौन सा एनिमल है या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसके पास दो न्यूक्लियस हैं, एक माइक्रोन्यूक्लियस और एक है मैक्रोन्यूक्लियस। तो ये आपको पता होगा ये किसमें पाया जाता है, आपका पैरामीशियम में पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है ड्यूरिंग कॉन्जुगेशन, पैरामीशियम में जो आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उसमें आपको कॉन्जुगेशन जो देखने को मिलेगा उसमें क्या होता है ये आपको बताना है। तो इसमें जब कॉन्जुगेशन होता है, जब दो पैरामीशियम आपस में कॉन्जुगेट यानी कि कॉन्जुगेट आपस में पास में आते हैं, कॉन्जुगेट करते हैं, तब वहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, इनमें जो फोर माइक्रोन्यूक्लियाई हो बनते हैं वो क्या हो जाते हैं, उनमें से तीन डीजनरेट हो जाते हैं। जो जो पैरामीशियम है, ये पैरामीशियम है, ये भी पैरामीशियम जब जैसे कॉन्जुगेट करेंगे तो यहाँ चार माइक्रोन्यूक्लियाई होते हैं, उनमें से तीन क्या हो जाते हैं, डीजनरेट हो जाते हैं। ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए next question, osmoregulation in paramecium is a function of, ये आपको बताया था। ये ऑस्मोरेगुलेशन कौन करता है, ये कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल करता है। ठीक है, चलिए ऑस्मोरेगुलेशन ये फिर से रिपीट हो गया। Euglenoid species, euglenoid species that have chlorophyll, जो यूग्लिनॉइड यानी कि जो यूग्लिना की जो स्पीसीज है उसमें क्लोरोफिल पाए जाते हैं, तो ये कैसे होते हैं, फैकल्टेटिव ऑटोट्रॉप्स। तो आपको पता होगा जो यूग्लिना है वो आपका प्लांट और एनिमल के बीच की लिंकिंग यानी कि बीच की कड़ी माना जाता है, क्योंकि वो फोटोट्रॉपिक की तरह भी बिहेव कर लेता है, ऑटोट्रॉपिक की तरह भी बिहेव कर लेता है। तो इसके पास जो जो सिनेरियो है वो कैसा है, फैकल्टेटिव ऑटोट्रॉप्स। फैकल्टेटिव का मतलब होता है ऑप्शनल, मतलब ये ऑप्शनल मतलब ये अगर ये अपना भोजन स्वयं ना बना पाए तो ये दूसरों से भी ले सकता है। ऑटोट्रॉप्स का मतलब होता है स्वयं बना के अपना अपना जो भोजन है वो स्वयं ही तैयार कर ले। तो फैकल्टेटिव मतलब ऑप्शनल, अगर अपना भोजन स्वयं बना के काम कर ले तब भी इसका काम चल जाएगा, तब भी ये जिंदा रहेगा। किससे बनाएगा, क्लोरोफिल से, फोटोसिंथेसिस करके। जबकि अगर इसको नहीं भी मिलता है तब भी ये दूसरे पे भी अपना डिपेंडेंट रहेगा, हेटेरोट्रॉपिक की तरह भी काम कर लेगा। चलिए नेक्स्ट है सेलुलोज डाइजेस्टिंग जू फ्लैजिलेट फाउंड। इनमें से ये बताना है सेलुलोज को डाइजेस्ट करने वाला कौन सा फ्लैजिलेट है, जो कि वुड कॉकरोच, वुड कॉकरोच मतलब लकड़ी की खाने वाला कॉकरोच के नाम से जाना जाता है। तो चलिए देखते हैं डाइजेस्टिंग। अच्छा, ये मैंने आपको बताया था जो प्रोटोजोआ है एक होता है कौन, सॉरी ये है, ये करेक्ट आंसर ट्राइकोनिम्फा। ट्राइकोनिम्फा जो है ये इसके गट में क्या पाया जाता है, आपका सेलुलेज एंजाइम पाया जाता है, जो कि सेलुलोज को डाइजेस्ट यानी पचाने का काम करता है। ठीक है, चलिए ये कहाँ देखने को मिलेगा आपको, ये कॉकरोच की गट में, यानी कि उसका जो गट है उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा। कौन? ट्राइकोनिम्फा। ट्राइकोनिम्फा एक तरह का प्रोटोजोअन है, ठीक है, जिसके पास क्या पाया जाता है? सेलुलेज एंजाइम पाया जाता है। What is common about Trypanosoma, Noctiluca, Monocystis, Giardia? इनमें जो मोस्ट कॉमन है वो आपको बताना है। ये सारे के सारे जितने भी हैं these are all unicellular protist, ठीक है, ये सारे के सारे किसके अंतर्गत आते हैं? यूनिसेलुलर प्रोटिस्ट या फिर प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ के अंतर्गत आएंगे। Hemozoin is released into blood during the infection of Plasmodium vivax. जो आरबीसी होती है, आरबीसी में से जैसे ही आरबीसी ये फटने लगती है और इसमें से हीमोजोइन इन्फेक्टिव जो एजेंट है वो बाहर निकलने लगता है। ये कब निकलता है? ये निकलता है आपका दो से तीन दिन में, यानी कि अड़तालीस घंटे में, अड़तालीस आवर में ये निकलेगा आरबीसी के फटने के बाद, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, the pathogen and the vector of the malarial parasite respectively are, तो ये आपको बताना है। तो देखो पैथोजन बताना है और उसके बाद वेक्टर बताना है। तो पैथोजन तो कौन होता है? प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम फाल्सीफेरम, तो ये होगा प्लाज्मोडियम। जबकि इसका जो वेक्टर है यानी इसको ले जाने वाला है वो कौन है? मादा एनाफ्लीज, फीमेल एनाफ्लीज, याद रखिएगा ये कौन है? फीमेल ही होगी, ठीक है। चलिए, तो इसी तरीके से अगर आप लेक्चर चाहते हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। धन्यवाद।